Hello friends, हमारी एक सीरीज पेंडिंग पड़ी थी और जो थी हम Sp bakshi की सीरीज हम लगभग 6 to 7 months before हम कर रहे थे, लेकिन लिटरेचर और किसी कारणवश ये सीरीज पेंडिंग हो गई थी। तो इस वर्ड सीरीज को आज हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं। और फ्रेंड्स, एक एक वर्ड को बड़े सिंप्लीफाइड वे में, जो आपकी Sp bakshi के वर्ड्स हैं उनको हम सिंपल बनाते चलते हैं और एक एक वर्ड को उसके सिनोनिम के सहित, उसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच के सहित और उसके हिंदी मीनिंग को लेते हुए हम डिस्कस करते चलते हैं। तो एक एक वर्ड बड़ा इम्पॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये आपकी जो वोकेब है, वोकेब में बहुत सारे एस्पेक्ट आपके ऐड करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का लेक्चर शुरू करते हैं और आज हम डिस्कस करेंगे ओनली 10 वर्ड्स 341 to 350। तो चलिए, जो सबसे पहला वर्ड है वो है फ्रेंड्स इम्पर्टिनेंट। इम्पर्टिनेंट, इस वर्ड की अगर सबसे पहले हम पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये वर्ड है फ्रेंड्स एडजेक्टिव। क्या है? एडजेक्टिव। और इसकी अगर हिंदी की बात करें तो इसको आप कह सकते हैं ढीठ, गुस्ताख या अभद्र। क्या फ्रेंड्स? ढीठ, गुस्ताख या अभद्र, इम्पर्टिनेंट। Clear friends? और इसके अगर सिनोनिम की बात करें तो English में इसके सिनोनिम्स मिल जाते हैं इस वर्ड के। उस पर बड़ा प्यारा सा एक वर्ड आता है इंसोलेंट। इंसोलेंट। और आप फेलो ट्रेवलर, एक एजी गार्डिनर का एक एसे है, उसमें उन्होंने बड़े प्यारा सा वर्ड ये यूज़ किया है। एक इम्पुडेंट आता है, रूड आता है, इम्पुडेंट और रूड बड़ा कॉमन वर्ड है रूड। रूड से आप समझ सकते होंगे। अब अगर हमें इस वर्ड को यूज करना हो तो आप क्या कह सकते हैं? इम्पर्टिनेंट चाइल्ड। अगर कोई अभद्र या ढीठ बालक अगर आपको दिखाई देता है तब आप उस बालक के रेफरेंस से वर्ड याद कर लीजिए, इम्पर्टिनेंट चाइल्ड। Impertinent child. और कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, जो पत्रकार होते हैं कोई क्वेश्चन ऐसा पूछ लेते हैं, बड़ा अभद्र क्वेश्चन होता है, तो वहां भी आप उस क्वेश्चन को कह सकते हैं इम्पर्टिनेंट क्वेश्चन। उस रेफरेंस से भी आप इस वर्ड को याद कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है वो है फ्रेंड्स इंटरमिटेंट।
इंटरमिटेंट। स्पेलिंग देखें, INTER inter, MITTENT। इसमें जो स्पेलिंग पर ध्यान दें, यहाँ ENT है, ANT नहीं है, इंटरमिटेंट। और इंटरमिटेंट होता है फ्रेंड्स छुटपुट, जिसे आप कह देते हैं। और इस वर्ड की अगर नेचर की बात करें तो ये वर्ड भी एडजेक्टिव है और आप कह सकते हैं छुटपुट। किसी भी तरह की कोई छुटपुट घटना होती है और you can say irregular, कोई चीज़ इरेगुलर होती है तो वहाँ आप इस वर्ड को यूज़ करते हैं इंटरमिटेंट को। क्लियर फ्रेंड्स? इसके लिए एक प्यारा सा वर्ड आपको मिलता है फिट फुल। क्या? फिटफुल। और इरेगुलर आप कह सकते हैं, कंटिन्यूअल कह सकते हैं। कंटिन्यूअल, कंटिन्यूअस नहीं है फ्रेंड्स, कंटिन्यूअल और इरेगुलर। कोई चीज अनियमित होती है वहां भी, अच्छा अनियमित भी कह सकते हैं, कोई चीज छुटपुट हो रही है, रेन हो रही है, बारिश कभी हुई कभी रुक गई, तो उस तरह का जो रेफरेंस है वो है intermittent. Clear friends? Intermittent rain. और एक वर्ड और है स्पोरेडिक। क्या? स्पोरेडिक और स्पास्मोडिक। स्पास्मोडिक और स्पोरेडिक, ये दोनों वर्ड भी इसी सेंस में यूज होते हैं। Sporadic, spasmodic, intermittent, irregular, continual, fitful. Clear friends? और अगर कई बार क्या होता है, कोई पेट में दर्द होता है हमारे, कभी हुआ कभी रुक गया, हल्का फुल्का हो रहा है फिर रुक गया, तो उस तरह भी हम इस वर्ड को याद कर सकते हैं, यानी we can say intermittent pain या इंटरमिटेंट रेन। इंटरमिटेंट पेन और इंटरमिटेंट रेन। कैसी बारिश? जो छुटपुट हो रही है, जो लगातार नहीं हो रही है, कभी होती है कभी रुक जाती है। और इससे एक वर्ड और बन जाता है, वो है फ्रेंड्स इंटरमिट। और इस वर्ड की नेचर की बात करें इंटरमिट की, तो इंटरमिट है फ्रेंड्स वर्ब। क्लियर? ये वर्ड है एडजेक्टिव और ये है वर्ब, और इसका मतलब है डिसकंटिन्यू। अगर इंटरमिट की बात करें तो इसका मीनिंग हो गया डिसकंटिन्यू। क्लियर? तो दो वर्ड हमने सीखे अभी, एक तो है इम्पर्टिनेंट, जिसका मतलब होता है ढीठ, गुस्ताख या अभद्र, और आप कह सकते हैं इंसोलेंट, इम्पुडेंट और रूड। कोई इम्पर्टिनेंट चाइल्ड है, इम्पर्टिनेंट क्वेश्चन है, वहां आप इस वर्ड को जोड़ के याद कर सकते हैं। दूसरा है इंटरमिटेंट। इंटरमिटेंट होता है not regular, यानी कोई इरेगुलर है, कोई इरेगुलर वे में कहीं बारिश हो रही है, वहां आप इस वर्ड को याद कर सकते हैं इंटरमिटेंट रेन। यानी स्पास्मोडिक बहुत अच्छा वर्ड है, स्पोरेडिक, इरेगुलर, कंटिन्यूअल, फिटफुल, ये तो कॉमन वर्ड है, लेकिन वो दोनों वर्ड स्पेशल हैं, आप लर्न कर सकते हैं।
क्लियर फ्रेंड्स, तो चलिए इसको नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स अब इसी सीरीज में जो नेक्स्ट वर्ड है वो आता है हमारे पास इमाक्यूलेट, IMMACULATE, immaculate. देखिए इमाक्यूलेट क्या है प्रोनाउंसिएशन, इमाक्यूलेट, इमाकुलेट नहीं है, इमाक्यूलेट, IMMA इमा CULATE, immaculate. और इस वर्ड की नेचर की बात करें तो ये वर्ड भी है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और जिसका मतलब होता है शुद्ध, निर्मल और स्वच्छ। शुद्ध, निर्मल और स्वच्छ। क्लियर फ्रेंड्स, और वह पेट चिरा नहीं है, बिना पेट चिरा है। क्लियर। तो अगर English में इसके सिनोनिम्स की बात करें तो आपके पास कुछ वर्ड्स मिल जाते हैं, जैसे आप कह सकते हैं परफेक्ट, प्योर कह सकते हैं, स्पॉटलेस कह सकते हैं, फॉल्टलेस कह सकते हैं। प्योर, स्पॉटलेस, फॉल्टलेस, यानी जिसमें कोई फॉल्ट ना हो, स्पॉटलेस कोई स्पॉट ना हो, प्योर हो, या एक वर्ड और मिल जाता है जिसको आप कहते हैं परफेक्ट। परफेक्ट भी इसी सेंस में यूज होता है। क्लियर फ्रेंड्स, शुद्ध, निर्मल, स्वच्छ, या एक वर्ड और आ जाता है निष्कपट या निष्कलंक भी आप कह सकते हैं। कई बार आपने कोई परफॉर्मेंस देखा और बड़ा साफ सुथरा परफॉर्मेंस था, बड़ा बढ़िया परफॉर्मेंस था, तो वहां भी आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, इमाक्यूलेट परफॉर्मेंस। या आपने यूनिफॉर्म पहनी है, बिल्कुल स्पॉटलेस है, साफ सुथरी है, एकदम नीट एंड क्लीन है, तो वहां भी आप यूज कर सकते हैं immaculate uniform. Clear friends, immaculate uniform या इमाक्यूलेट परफॉर्मेंस। क्लियर, साफ सुथरा प्रदर्शन। तो क्या मतलब है इमाक्यूलेट का? शुद्ध, बिल्कुल स्वच्छ, निर्मल या निष्कपट या निष्कलंक। Clear friends, और नेक्स्ट वर्ड है इसके बाद जो है वो है इंटीग्रिटी, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी। अक्सर उस सेंस में ये वर्ड यूज होता है, इंटीग्रिटी, INTE। Spelling पे ध्यान दें, यहाँ पे ई है, आई नहीं है, इंटीग्रिटी। तो जो इंटीग्रिटी है, इंटीग्रिटी का मतलब होता है फ्रेंड्स अखंडता या ईमानदारी। और वर्ड की बात करें तो ये नाउन है, अखंडता या ईमानदारी।
Clear friends, ईमानदारी या अखंडता। तो अखंडता और ईमानदारी इंटेग्रिटी होती है, और इसके लिए आप वर्ड मिल जाता है, अगर सिनोनिम की बात करें तो ऑनेस्टी मिल जाता है, ऑनेस्टी। और ऑनेस्टी के साथ साथ एक बड़ा प्यारा सा वर्ड मिलता है अपराइटनेस। अपराइटनेस, अपराइटनेस और मॉरलिटी मिल जाता है, और एक वर्ड और मिलता है जो है unity, morality and unity, unity, morality, uprightness and honesty. तो ये सारे वर्ड क्या बताते हैं? ये बताते हैं अखंडता को या ईमानदारी को। और आप क्या कह सकते हैं, a gentleman of complete integrity, आप इस वर्ड को यूज कर सकते हैं, या unity and integrity of our country. Simple सा जो यूज है वो है इसका unity and integrity of our country, यानी अपने देश की एकता और अखंडता। एकता और अखंडता के सेंस में अक्सर ये वर्ड यूज होता है। Clear friends? और इसके बाद एक दूसरा वर्ड है incessant. Incessant, INCESSANT, incessant. और जो इंसेसेंट है, इस इंसेसेंट की अगर वर्ड की नेचर की बात करें तो ये भी है फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और जिसका मतलब होता है सतत या लगातार। जो अभी आपने ऊपर वर्ड पढ़ा था क्या, जो स्पास्मोडिक था, क्लियर, यानी रुक रुक के कोई चीज हो रही थी, तो उसका ये ऑब्जेक्ट है, उस सेंस में यूज होता है। ऑब्जेक्ट के सेंस में कोई काम लगातार हो रहा है, सतत हो रहा है, बिना रुके हो रहा है, तो वहां हम कहते हैं इंसेसेंट। Clear friends? और यानी अगर English की बात, इसके सिनोनिम की बात करें तो आपको एक वर्ड मिल जाता है कांस्टेंट। कांस्टेंट यानी कोई काम लगातार चल रहा है। और दूसरा है फ्रेंड्स अनसीजिंग। अनसीजिंग, सीज कह देते हैं रुक जाना, किसी काम को सीज कर देना, रोक देना, और ऑपोजिट हो गया इसका अनसीजिंग। या कंटिन्यूअस होता है, कंटिन्यूअस। क्लियर फ्रेंड्स? तो कंटिन्यूअस है, अनसीजिंग है और कांस्टेंट है। इसका मतलब है सतत, लगातार या बिना रुके। और अगर कोई व्यक्ति बोले जा रहा है, बोले जा रहा है अक्सर, तो आप कह सकते हैं इंसेसेंट चैटर।
लगातार आपको चैटरिंग की आवाज़ आ रही है, और you can say अगर कोई लगातार शोर आपको सुनाई दे रहा है तो आप वहां भी यूज कर सकते हैं इंसेसेंट नॉइज ऑफ फैक्ट्री, कि फैक्ट्री का अक्सर जो फैक्ट्री का नॉइज होता है वो लगातार हमें सुनाई देता है जब तक फैक्ट्री चलती रहती है, और अक्सर अमूमन फैक्ट्रियाँ 24 घंटे चलती है, तो वहाँ आप इस वर्ड को डाल सकते हैं, incessant noise of factory. Clear friends? तो वर्ड हमें मिले, क्या मिले? एक तो मिला इमाक्यूलेट, जिसका मतलब होता है शुद्ध, निर्मल या स्वच्छ या निष्कपट या निष्कलंक, perfect, pure, spotless, faultless. Clear friends? तो इसको इमाक्यूलेट यूनिफॉर्म या परफॉर्मेंस से आप इसको ऐड कर सकते हैं। इंटेग्रिटी होती है अखंडता, unity and integrity of our country, यानी देश की एकता अखंडता, उससे आप वर्ड याद कीजिए। और नेक्स्ट है इंसेसेंट। इंसेसेंट मतलब है लगातार या सतत, यानी बिना रुके, तो कंटिन्यूअस, अनसीजिंग या constant, incessant noise of factory, इससे आप इस वर्ड को, इस फ्रेज से लर्न कीजिए। क्लियर? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। एक नेक्स्ट वर्ड हमें मिल जाता है फ्रेंड्स, और बड़ा प्यारा सा वर्ड है इंडिजेंट। इंडिजेंट, और फ्रेंड्स ये नाउन और एडजेक्टिव दोनों की तरह यूज होता है, जिसका मतलब होता है दरिद्र या गरीब। इंडिजेंट यानी दरिद्र और गरीब, दरिद्र। और सिनोनिम आपको सिंपल से मिल जाते हैं, जैसे आप कह सकते हैं poor, needy, coinless, poor, needy, coinless, यानी जिसके पास कोई कॉइन ना हो। और एक वर्ड मिल जाता है डेस्टिट्यूट। डेस्टिट्यूट, डेस्टिट्यूट भी बड़ा प्यारा सा वर्ड है। और एक और प्यारा सा वर्ड मिलता है फ्रेंड्स, वो है pauper, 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 pauper यानी दरिद्र। और इंडिजेंट सुदामा, बड़ा प्यारा सा वर्ड आप याद कर सकते हैं सुदामा के ऊपर डाल के, इंडिजेंट सुदामा, यानी जो सुदामा का नाम लिया जाता है वो गरीबी के कारण लिया जाता है, तो वहां आप इंडिजेंट सुदामा या पॉपर सुदामा याद कर सकते हैं। अगर पॉपर भी यहाँ ऐड कर लें तो और आसान आपका काम हो जाएगा, यानी दोनों वर्ड आपको लर्न हो जाएंगे। हो सकता है आपने पॉपर ना पढ़ा हो। क्लियर फ्रेंड्स? तो पॉपर, इंडिजेंट, सुदामा पे आप डाल दीजिए। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारे पास इनंडेट, INUNDATE, DATE, inundate. Spelling देखें फ्रेंड्स, INUNDATE, inundate. और इनंडेट की अगर बात करें तो ये वर्ड है वर्ब और इसका मतलब होता है डुबाना, डुबाना या बाढ़ आना। क्लियर फ्रेंड्स, बाढ़ आना, बाढ़ आने के और डुबाने के सेंस में यूज होता है। और आप कह सकते हैं फ्लड या overflow, flow. Clear friends, overflow है इनंडेट। और एक प्यारा सा वर्ड है फ्रेंड्स डेल्यूज, शायद ना सुना हो आपने, डेल्यूज। डेल्यूज भी इसी सेंस में यूज होता है। और एक और वर्ड है फ्रेंड्स सबमर्ज। क्या? सबमर्ज, सबमर्ज कर देना यानी डुबो देना किसी चीज को। अक्सर कई बार हम कहते हैं the whole village was inundated with flood. The whole village was inundated with, और प्रपोजिशन इसके साथ क्या यूज होता है फ्रेंड्स? विद, विद फ्लड वाटर, कि जो पूरा गांव है वो फ्लड वाटर से क्या हो गया, इनंडेट हो गया, यानी फ्लड वाटर ने पूरे गांव को डुबो दिया। Clear friends? इसके बाद नेक्स्ट वर्ड मिलता है हमें इनवेटरेट। इनवेटरेट। और फ्रेंड्स जब हम नॉर्मन लुइस कर रहे थे तब ये वर्ड हमने डिस्कस किया था, इसकी रूट के सहित इसको हमने लिया था इनवेटरेट। और ये जो वर्ड है ये है एडजेक्टिव और इसका जो मीनिंग है वो है फ्रेंड्स पुराना या कट्टर, आप कह सकते हैं पुराना, कट्टर या जिद्दी। क्लियर फ्रेंड्स? इनवेटरेट यानी सिंपल वे में आप कह सकते हैं डीप रूटेड। क्या कह सकते हैं? डीप रूटेड या सर्टेन भी वर्ड मिल जाता है इसका सिनोनिम हमें, डीप रूटेड यानी कोई चीज अगर गहराई तक गई हुई है तो वहां आप कह सकते हैं। और हैबिचुअल भी आप इसके लिए वर्ड यूज कर सकते हैं, हैबिचुअल। और एक वर्ड और है फ्रेंड्स फेनेटिक। फेनेटिक भी इसके सेंस में यूज होता है, Fanatical. Clear friends, fanatical यानी डीप रूटेड और हैबिचुअल और सर्टेन और इनवेटरेट, यानी पुराना, कट्टर या जिद्दी। और आप अक्सर कहते हैं इनवेटरेट लॉयर, क्या? He is an inveterate lawyer. कैसा झूठा है? एक पुराना झूठा है, यानी डीप रूटेड कहते हैं ना, बिल्कुल पक्का झूठा व्यक्ति है, रग रग में जिसकी झूठ बसा हुआ है। क्लियर फ्रेंड्स, तो क्लियर हुआ, यानी वर्ड हमने सीखा इंडिजेंट यानी गरीब, और इनंडेट हमने सीखा डुबाना या बाढ़ आने के सेंस में यूज होता है, डेल्यूज, सबमर्ज, ओवरफ्लो, फ्लड के लिए यूज होता है। और जो इनवेटरेट है ये है पुराना, कट्टर या जिद्दी, और आप कह सकते हैं इनवेटरेट लॉयर। क्लियर, चलिए नोट करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स इनिमिकल। कॉमन वर्ड है, अक्सर सुना होगा। इनिमिकल होता है फ्रेंड्स हानिकारक, और इनिमिकल में और इकोनॉमिकल में पहली बात तो कंफ्यूज मत होना। Inimical, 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 not economical. Clear friends. और वर्ड की नेचर की बात करें तो एडजेक्टिव है, और इनिमिकल का मतलब होता है फ्रेंड्स हानिकारक या विरोधी, हानिकारक या विरोधी, या आप कह सकते हैं शत्रुवत। और इसके साथ जो अक्सर प्रपोजिशन यूज होता है वो होता है टू, इनिमिकल टू समथिंग, किसी के प्रति विरोधी होना, किसी के प्रति हानिकारक होना। और आप कह सकते हैं इसके synonym adverse, harmful, hostile, adverse, harmful, hostile, और अनफ्रेंडली भी आप कह सकते हैं, अनफ्रेंडली, अनफ्रेंडली, होस्टाइल, हार्मफुल और एडवर्स, यानी इनिमिकल यानी हानिकारक या विरोधी। अगर कोई पॉलिसी है, किसी गवर्नमेंट की कोई पॉलिसी है वो पब्लिक के हित में नहीं है, तो वहाँ पे इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। यानी आप जैसे अभी रिसेंटली बजट आया है, आप बजट कह सकते हैं the budget is inimical to the public, public के विरोधी है, यानी पब्लिक के हित में नहीं है, पब्लिक के लिए हानिकारक है। और दूसरी चीज़, कोई पॉलिसी है, पॉलिसी के लिए भी आप कह सकते हैं कि this policy, कि ये जो पॉलिसी है, this policy is inimical to the public.
कि ये जो पॉलिसी है वो क्या है, इनिमिकल है पब्लिक के लिए, यानी पब्लिक के विरोधी ये पॉलिसी है। Clear friends? और नेक्स्ट वर्ड है, लास्ट वर्ड है आज का, बड़ा कॉमन सा वर्ड है और आप जानते हैं, बड़ा प्यारा सा, और जो है इनोवेशन। इनोवेशन क्या कहते हैं? इनोवेशन की पहली बात तो वर्ड की अगर नेचर की बात करें तो वर्ड है फ्रेंड्स नाउन, और इसका मतलब होता है कोई आविष्कार, किसी नई वस्तु का आविष्कार या नवीनीकरण, नवीनता या आविष्कार, नवीनता। क्लियर फ्रेंड्स? नवीनता, आविष्कार के लिए हम यूज करते हैं वर्ड इनोवेशन, और ये दोनों सेंस में यूज होता है। इनोवेटिव आइडियाज भी हो सकते हैं, किसी आइडिया का इनोवेशन हो सकता है। और एक्चुअल में अगर रूट की बात करें तो ये वर्ड आया इन प्लस नोवेयर से। नोवेयर कहते हैं मेक न्यू, किसी नई चीज को बनाना, और इन का मतलब होता है इनटू। क्लियर फ्रेंड्स? तो आप कह सकते हैं किसी नई चीज का आविष्कार या कोई नवीनता, किसी आपके जो टीचिंग है उसमें आपने इनोवेशन कर दिया, उसमें कोई नवीनता ला दी, तो वहाँ भी आप इस सेंटेंस को यह अब यूज़ कर सकते हैं। और अगर सिंपल सी एक सेंटेंस की बात करें तो we continue, हमने कंटिन्यू रखा, किसको कंटिन्यू रखा? To innovate new methods in teaching. चलिए टीचिंग की बात कर लेते हैं हम कि हमने जो नए मेथड्स हैं टीचिंग में उनको इनोवेट करना कंटिन्यू रखा। क्लियर फ्रेंड्स? तो we continue to innovate new methods in teaching. Clear? तो ये इनोवेशन था, हमने हालांकि इनोवेट की तरह से इसको यूज कर लिया। क्लियर फ्रेंड्स? तो हमने यहाँ सीखे इनिमिकल और इनोवेशन। I hope जो 10 वर्ड्स हमने डिस्कस किए बहुत अच्छे से आपको समझ आ गए होंगे, और अब किसी रेफरेंस बुक की, कहीं किसी डिक्शनरी की आपको अब ज़रूरत नहीं है। लेक्चर को अगर आपने ध्यान से देख लिया तो डेफिनेटली ये 10 वर्ड्स आपको बिल्कुल डीप रूटेड आपको लर्न हो जाएंगे। लेक्चर कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें, और चलिए फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पर अपलोड हो वो सबसे पहले आप तक पहुंचते हैं। Now thanks for watching this video.